नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको अपने terrace garden का एक ओवरव्यू दिखाऊंगी और विंटर के प्लांट्स में किस तरीके से फ्लावरिंग हो रही है ये तो आप देख ही रहे हो। ये जो स्टैंड है मैंने नया बनवाया है, अभी इस पर पेंट वगैरह कुछ भी नहीं हुआ है, फिर जस्ट ला के रख दिया है। और मैंने <clears throat> जो इधर उधर बिखरे हुए मेरे ये जो गमले थे मैंने इस पर अभी अरेंज कर दिए हैं, अभी प्रॉपर उसको अरेंज नहीं किया है, बस यूं ही लगा के देख रही थी कि किस तरीके से सेटिंग हो। तो इस समय आप देख रहे हैं डॉग फ्लावर है, पिटूनिया है, इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है और जो क्रिसेंथेमम है वो लगभग ख़त्म होने की स्थिति में है। ऊपर <clears throat> एक जो बाउंड्री वॉल की रो है उसमें मैंने पिटूनिया है, पेंजी है, इनके जो प्लांटर हैं मैंने प्लास्टिक प्लांटर में ही सारे प्लांट्स लगाए हुए हैं। और कुछ ये ऑयल कंटेनर हैं, इनके भी मैंने प्लांटर बना दिए थे। और ये देख रहे हैं ये मेरे हैंगिंग प्लांटर हैं, इसमें मैंने छोटे ही प्लांट लगाए हैं, जैसे डायंथस है वो लगा हुआ है। ये देखिए क्रिसेंथेमम है, येलो वाला, कितना सुंदर फ्लावरिंग इसमें हो रही है। इसके अलावा मैंने इसमें प्रिमरोज लगाया हुआ है। कुछ पौधे जो हैं वो ओवर वाटरिंग से सूख भी रहे हैं इस समय। देखिए एक मेरा पहला देखा होगा आपने, वो सूख गया है, वो ओवर वाटरिंग का नतीजा है क्योंकि इसकी जो जड़ थी वो लगभग सड़ सी गई है, इसलिए वो प्लांट सूख गया है। ये क्रिसेंथेमम है, कुछ मैंने ऊपर रूफ टॉप पे लगा रखे हैं और कुछ मैं प्लांटर जो थे वो नीचे ले आई थी। बहुत मुश्किल होता है, मैं पहले पौधे ऊपर लगाती हूँ फिर उनको मैं अपने terrace garden में लेके आती हूँ, नीचे वाली फ्लोर पे लेके आती हूँ, जो कि बहुत मुश्किल होता है। रोज़ दो से तीन गमले इस तरीके से मैं इनको लेके आती हूँ। और फिर जब इनमें फ्लावरिंग ख़त्म हो जाती है मार्च में, फिर मेरे को इनको ऊपर ले जाके रखना होता है, जो कि बहुत मेहनत का काम होता है। और ये मेरे कैक्टस वाला स्टैंड है, ये मैंने देखिए पिछले दिनों इसका मैंने वीडियो भी डाला हुआ था। बहुत ही स्मॉल प्लांटर है और इसमें आप आ, मैं बताऊँ ये मुझे कहाँ मिला था। ये इसमें मैंने कुछ बंगाली स्वीट थी वो इसमें आती है, रसमलाई टाइप की, उसका ये पॉट है, उसमें मैंने नीचे होल करके ये लगाया हुआ है। बहुत छोटे छोटे कैक्टस और सेकुलेंट प्लांट्स के मैंने कटिंग इसमें लगा दी है। और ये देखिए एडेनियम है जिनकी लीफ अब गिर रही है, अभी डॉर्मेंसी में जाने की स्थिति में आ गए हैं। विंटर में इनका थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ता है और कम पानी डालना पड़ता है। और ये देखिए ये मेरे terrace garden का एक लुक है जिसमें दो मैंने वुडन प्लांट स्टैंड स्टैंड है सॉरी <clears throat> जिनमें कैक्टस और सेक्युलेंट्स ही लगे हुए हैं।
और इस तरीके से एक ये लुक आता है, ये छोटी सी मेरी जगह है, इसमें से होके हम अपने ड्राइंग रूम में जाते हैं। Thank you.